आसलाम लेकुम फ्रेंस मैं हूँ सदर एकबर फिर अपने यूट्यूब चैनल में आपको वेलकुम करती हूँ मेरी आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है टीन एज स्किन केर टीन एज बारा साल से उनने सल की एज को कहते हैं इस एज में हॉर्मोनल चेंजिस की वज़े से फेस पर ऐक्व और पिंपल आना एक नॉर्मल सी बात है इस एज में एज में सकिन डेवलप होती है तो हमें स्किन की क्लेंजिक और स्किन केर ज़रूर करना चाहिए तो मेरी आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कम से कम स्किन केर प्रोडेक्स जो टीनेज के लिए बहुत जादे इंपॉर्टेंट है वो भी अफोर्डेबल रेंज में स्टेपन लंबर वन आपको सिर्फ दिन में दो बार फेस वाषी ज़रूर यूज करना चाहिए और अगर आपकी स्किन एक्न्रेश करें जो जो जियल बेस हो आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप क्लीनन क्लीयर का फेस वाषी पी यूज कर सकते जैसे नीविया की सॉफ्ट क्रीम है या ऐलोवेरा जेल अप्लाइ कर सकते हैं एजिली ऐलोवेरा जेल आपके स्किन में आप्जर्व हो जाएगी और आपके स्किन को मॉस्चिराइज रखेगी फेस वाश यूज़ करने के बाद आपको एभी मॉस्चिराइजर अप्लाइज जरूर करें अगर आप टीनेज है तो स्कूल और कॉलिज गूइंग है तो आप स्कूल और कॉलिज जाने से पहले स्किन जरूर अप्लाइज करें अभी तो विंटर है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं पर समर में यूज़ करना मस्ट है स्टेप नंबर जो फुर है वो है टोनर टोनर के लिए आप रोज वाटर यूज़ कर सकते हैं तिनेज गल्ज स्कूल या कॉलिज जाते हैं तो बाहर की डर्ट हमारी स्किन में स्टेक हो जाती है तो टोनर इस डर्ट को दूर करता है स्टेप नमबर फॉर है वो है फेस क्रीम तीनेज स्किन बहुत जादा सॉफ्ट और जेंटल होती है अगर आप मार्केट की भी कोई face cream यूज़ करना चाहते हैं तो वो आपके उपर डिप्रेंड है टैप नमबर 6 है वो है lip balm आप अपने lips को time to time किसी भी lip balm से मौशिराइज जरूर रखें ताकि आपके lips dry ना हो जो आपको affordable lip balm लगे आप वो ही use करें I hope आपको मेरी ये teenage skincare routine पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो please like share और subscribe जरूर कर दीजगा